Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, YouTube का एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि इसमें आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सोल्व होने वाली है और ये जो प्रॉब्लम है वो छोटे क्रिएटर्स को भी आती है और बड़े क्रिएटर्स को भी आती है। तो यूट्यूब के इस अपडेट के बाद, इस नए फीचर के बाद आपकी ये प्रॉब्लम जो है वो चुटकियों में सोल्व हो जाएगी। क्या प्रॉब्लम है और क्या अपडेट है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको प्रॉब्लम बता देता हूं कि क्या प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन आपको इस अपडेट में मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जब भी आप यूट्यूब पर अपनी कोई वीडियो अपलोड करते हैं, या मान लीजिए आपने यूट्यूब पर 10 वीडियो अपलोड कर दी, 15 वीडियो अपलोड कर दी एक महीने में, दो महीने में, और फ्रेंड्स कुछ टाइम बाद आपकी किसी भी वीडियो पे कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाती है, या ऐसा भी हो सकता है कि आपने कोई वीडियो अपलोड करी और उससे 24 घंटे बाद, बहत्तर घंटे बाद ही आपकी वीडियो के ऊपर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ गई, या फिर आपके कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद आपकी वीडियो के ऊपर जब भी वो यूट्यूब का एल्गोरिदम उसे कैच करता है आपकी गलती को उस वीडियो में, तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाता है अगर वो कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करती, और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि आपको पता ही नहीं लगता कि मेरी जो ये स्ट्राइक आई है उसमें गलती क्या है मेरी वीडियो के अंदर, वो आपको पता नहीं लग पाती। लेकिन अब जो ये नया अपडेट है, इस नए फीचर के बाद आपको पता लग जाएगा कि आपकी वीडियो में जो कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आई है वो कहाँ पे आई है, कितने टाइम पे आई है। यहाँ पे टाइम स्टैम्प के माध्यम से आपको पता लग जाएगा, क्योंकि ये आपको बता देगा कि आपने इतने से इतने टाइम के बीच में आपके वीडियो सही नहीं है, तो आप उसे सही कर सकते हैं अपनी वीडियो को, और आपने उसमें जो भी गलती की है उसे ठीक कर सकते हैं। और ऐसे ही अपनी अगर आपने बाकी वीडियोस में भी वैसी गलती कर रखी है तो आप उसे सही कर सकते हैं, और अपनी आने वाली अन्य वीडियो में जो आप नई वीडियो अपलोड करेंगे उसमें भी आप उस गलती को ना दोहराएं। तो छोटे क्रिएटर या बड़े क्रिएटर दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.